हेलो फ्रेंड्स, आज मैं एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ रोल्स। ये रोल्स कोई नॉर्मली रोल्स नहीं है, जैसे हम नॉर्मल बनाते हैं ऐसा नहीं है ये। तो आइए देखते हैं ये रोल्स कैसी बनती है। तो रोल्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन उबले हुए आलू लिया है और इस आलू को हमें अच्छे से मैश कर लेना है। तो मैं यहाँ पर आलू को हाथों से ही मैश कर रही हूँ क्योंकि हाथों से ही मुझे अच्छा लगता है और ये अच्छे से मैश भी हो जाता है। और आलू में गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, तो इसको अच्छे से हमें मैश करना है। तो ये अच्छे से आलू मैश हो गए हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसमें हरा धनिया डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर बहुत सारा हरा धनिया ले रही हूँ। हरा धनिया का जो टेस्ट है ना, बहुत अच्छा लगता है। और इसके साथ में ही हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। जो हरी मिर्च मैं यहाँ पर चार ले रही हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे मसाले, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर लेंगे और इसके साथ में ही लेंगे आधा चम्मच से बहुत कम लेंगे हम काली मिर्च पाउडर। तो काली मिर्च पाउडर जो है मैं यहाँ पर कम ले रही हूँ क्योंकि काली मिर्च पाउडर थोड़ा सा तीखा रहता है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा कम लिया है। इसके साथ में ही हम डाल देंगे थोड़ा सा अजवाइन और आधा चम्मच डाल देंगे गरम मसाला। और यहाँ पर मैं पका हुआ चावल ले रही हूँ। तो ये जो पके हुए चावल से हम रोल्स बना रहे हैं ना, ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी रोल्स बनते हैं। आप जब इसको ट्राई करेंगे ना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये जो चावल मैंने लिया है ना, इसको हाथों से ही मिक्स करना है आलू के साथ में, तभी ये अच्छे से मिक्स होगा। एकदम आलू के साथ में मैश हो जाएगा ये। तो इसलिए मैं हाथों का यूज़ कर रही हूँ। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच नमक डाल देंगे। और ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें से छोटे-छोटे लुई की तरह उठाते जाएंगे और एक गोला बना लेंगे। तो ये जो रोल्स है ना, ये बिल्कुल अभी जो हम गोला बना रहे हैं, इसको आलू की टिक्की की तरह बना रहे हैं, पर ये रोल्स बन रहे हैं, आलू की टिक्की नहीं।
और इसका जो स्वाद है ना, बाज़ार में जो टिक्की मिलती है, रोल्स मिलती है, उससे और भी ज़्यादा बढ़िया स्वाद आएगा इसका। तो ये देखिए, मैंने आलू का गोला बना लिया था पहले और अभी हम क्या करेंगे, इसको आलू की टिक्की की तरह बनाएंगे। तो ये हमारे आलू की टिक्की की तरह बढ़िया तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा। तो ऐसे ही करके हमें सारी टिक्की तैयार कर लेना है। ये बहुत ही बढ़िया रेसिपी है दोस्तों, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इसको स्नैक में यूज़ कर सकते हैं या फिर घर में जब भी कोई मेहमान आते हैं ना, तो जल्दी जल्दी में कुछ बनाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगता है। और ये देखिए, हमने सारी टिक्की बनाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए, हमारी जो टिक्की है ये एकदम बनकर रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, एक एक टिक्की उठाते जाएंगे और इसके बीच में हम चीज़ के स्लाइसेस डाल देंगे। तो ये जो चीज़ है ना, इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और दो दो चीज़ के जो टुकड़े हैं वो उठाते जाएंगे और इसके बीच में रखकर इसका एकदम से बंद कर देंगे। चीज़ का जो पीस है ना, ये बाहर नहीं निकलना चाहिए और इसको रोल्स का शेप दे देंगे। ये देखिए, ऐसे ही करके हमें सारी टिक्कियों के अंदर चीज़ को डाल देना है और इसको एक रोल का शेप दे देना है। और चीज़ हमें कम लेना है, अगर हम चीज़ ज़्यादा ले लेंगे ना तो चीज़ का टेस्ट ही ज़्यादा आ जाएगा और आलू का और चावल का जो टेस्ट है ना वो कम हो जाएगा। तो इसलिए हमें चीज़ छोटे-छोटे पीसेस में ही लेना है और कम लेना है। तो यहाँ पर जो चीज़ है मैं बहुत कम ले रही हूँ ये, और ऐसे ही करके हम सारे रोल्स रेडी कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है दोस्तों, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। ये देखिए, और ये जो रोल्स है ना, हम ऐसे ही करके बनाकर रख देंगे दो तीन मिनट के लिए। ये अच्छे से ऊपर से सूख जाएगा और जब हम इसको अच्छे से सुखा लेंगे ना तो बाकी का जो प्रोसेस है वो भी अच्छे से हो जाएगा। पर ये सूखा होना, सूखा हुआ होना चाहिए रोल्स, सूखा हुआ होगा तो और बढ़िया बनेगा ये। तो ये देखिए, मैंने बहुत सारा रोल्स बनाकर तैयार कर लिया है और इसको मैंने अच्छे से सुखा भी लिया है। बहुत बढ़िया तरीके से बनकर रेडी हुआ है। अभी हम क्या करेंगे, ब्रेड लेंगे। तो ये जो ब्रेड है बहुत बड़ा साइज़ का ही ब्रेड लिया है मैंने। छोटे-छोटे ब्रेड आते हैं पर छोटे ब्रेड में हमें नहीं बनाना है। छोटे-छोटे ब्रेड में अगर हम बनाएंगे ना तो जो आलू का हमने रोल्स बनाकर तैयार किया है वो अच्छे से बीच में नहीं आएगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो ब्रेड है, ब्रेड के साइड में जो मोटा हिस्सा लगा रहता है ना, उसको ही काट के हमें निकाल लेना है।
तो इसको साइड से काट के निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया से ये निकल जाता है काटने से। और इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसका हम एकदम ब्रेड क्रम्स जो बनाते हैं ना, उसी से ही हम बना लेंगे इसको। बहुत बढ़िया तरीके से ये ब्रेड का क्रम्स बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैंने चार से पाँच चम्मच के करीबन पानी लिया है, पानी कम लिया है। और ये जो ब्रेड है ना, हम पानी में डुबाएंगे नहीं। हम अक्सर क्या करते हैं, ब्रेड को पानी में डुबा देते हैं, तो हमें ब्रेड को पानी में डुबाना नहीं है। एक हाथ में ब्रेड लेना है और दूसरे हाथ में थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर ब्रेड के ऊपर लगा लेना है। जब आप ऐसे करेंगे ना, तब भी ब्रेड अच्छे से नरम हो जाएगा। और ये जो ब्रेड का कॉर्नर है ना, इसमें भी थोड़ा ज़्यादा करके पानी लगाएंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइट रहता है तो ये अच्छे से नरम हो जाएगा। अभी हम जो आलू का स्टफिंग है वो डालते जाएंगे और ब्रेड के बीचों बीच में डालकर इसको एकदम फोल्ड करके बंद कर देंगे और ऐसे ही सारे bread rolls बनाकर तैयार कर लेंगे। ये अच्छे से बढ़िया से बनकर तैयार हो जाता है, इसमें ज़्यादा कोई परेशानी नहीं होती है। और ये देखिए बहुत अच्छे से बढ़िया से बनकर तैयार हो गया है bread rolls और बहुत बढ़िया तरीके से बना है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने लिया है दो चम्मच मैदा। आपके पास मैदा ना हो तो फिर आप कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक घोल तैयार करेंगे। और मैदा में जो है गुठलियाँ नहीं रहना चाहिए और इसमें हमें पानी एक साथ में सारा नहीं डालना चाहिए, थोड़ा-थोड़ा करके लेंगे इसमें पानी और इसका एक घोल बना लेंगे। तो ये जो घोल है ना, बहुत बढ़िया तरीके से बन जाता है, इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं रहेगी और गुठलियाँ रहना भी नहीं चाहिए। गुठलियाँ रहेगी तो हमारा जो ब्रेड है ना, bread rolls है, वो बढ़िया नहीं बनेंगे। तो मैं यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी ले रही हूँ और इसका एक घोल बना लेती हूँ। ये देखिए इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं है और हमारा जो मैदा का घोल है अच्छे से बन गया है। अभी हम क्या करेंगे, जो ब्रेड के रोल्स बनाए हैं उसको अच्छे से डिप करते जाएंगे मैदे में और फिर ब्रेड क्रम्स जो है उसके ऊपर में इसको लगा देंगे। जो ब्रेड क्रम्स है ना, उसके ऊपर ब्रेड के रोल्स को हम एकदम से लगा देंगे, बहुत ही बढ़िया से बन जाएगा। और ये दोबारा से उसको ऐसे ही मैदे में डिप करेंगे और फिर दोबारा से हम ब्रेड क्रम्स को उसके ऊपर में लगा देंगे। तो ऐसे ही करके हम सारे बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया से बन जाता है दोस्तों, बहुत ही आसान रेसिपी है ये, कोई मुश्किल नहीं लगती और खाने में तो इसका जवाब ही नहीं, इतना बढ़िया टेस्ट आता है इसका, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है।
ये देखिए, हम सारे जो रोल्स है ना ऐसे बनाकर तैयार कर लेंगे और साइड में मैंने रोल्स बना लिया है। अभी हम क्या करेंगे, चटनी बनाएँगे। तो चटनी बनाने के लिए मैंने दो हरी मिर्ची लिया है, तीन चार लहसुन की कलियाँ और एक अदरक का पिंच और यहाँ पर हरा धनिया ले लिया है। और हरा धनिया का जो डंठल है ना उसको फेंकना नहीं है, क्योंकि हरा धनिया का जो डंठल होता है ना उसी में ही टेस्ट है ज़्यादा। और ये थोड़ा सा हरा धनिया रह गया था, उसको भी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर इसका हमें एक चटनी बना लेना है। और इसमें आप नमक बाद में डालें, जब हमारा जो bread rolls है ना वो जब बन जाएँगे तभी इस चटनी में आप नमक डालें। और ये देखिए हमारी जो हरी चटनी है बनकर तैयार हो गया है, bread rolls भी बनकर तैयार हो गए हैं। अभी हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल बहुत सारा ले लिया है और अभी हम इस bread rolls को फ्राई कर लेंगे। तो तेल यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ही है, थोड़ा सा कम लग रहा है पर ये काफ़ी ज़्यादा ही तेल है। अभी हम इसको फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ये फ्राई हो चुका है और अभी हम इसको निकाल लेंगे। तो आपको ये bread rolls कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइए और रेसिपी आपको अगर पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए हमारे bread rolls बनकर तैयार हो गया है। तो आपको अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा रेसिपी।